नवंबर के अंत में यानी 30 नवंबर को शुक्र गोचर यानी शुक्र अपनी चाल बदलने वाले हैं, जिससे हर राशियों पर इसका प्रभाव पड़ेगा।
तो शुक्र गोचर होने वाला है, यानी शुक्र अपनी चाल बदलने वाले हैं। इससे जो है बारह राशियों पर असर पड़ने वाला है। क्या असर होगा, सीधे जान लेते हैं ज्योतिषाचार्य योगेश कुकरेती जी से। पंडित जी, सबसे पहले तो ये जानेंगे कि शुक्र का कितना महत्व है। अगर बात करें शुक्र की तो ज्योतिषी में कितना महत्व है शुक्र?
नारायण नारायण। तीस तारीख को गोचर में शुक्र तुला राशि में आ रहा है। शुक्र जो ग्रह है वह अपने आप में एक बड़ा चमकीला ग्रह है, जिसके कारण इस सृष्टि में बड़ी उथल पुथल हो जाती है। शुक्र एक ऐसा ग्रह है कि जो जो लग्जरी, जो विषयाभोग, जो भोग लिप्सा को प्राप्त करना चाहता है। और इसका देखिए मुख्य आधार यह है, इसका उदय काल रात्रि को आठ बजे के बाद हो जाता है। जैसे नवग्रहों में सूर्य का जो उदय काल होता है वह सूर्य उदय काल होता है, चंद्रमा का चंद्रमा का रात्रि काल, वैसे ही मंगल का मंगल का जो काल होता है वह दिन में उदय होता है।
पंडित जी, जैसे कि आपने बताया कि हाँ, शुक्र का बहुत ज़्यादा महत्व होता है और रात्रि काल में जो है शुक्र उदय होते हैं, तो अगर राशियों की बात करें, चाल बदलने वाले हैं शुक्र, तो किन राशियों पर अच्छा प्रभाव पड़ेगा, किन राशियों पर बुरा प्रभाव पड़ेगा, धन संपत्ति में किसको लाभ होगा, कहीं ना कहीं वैवाहिक जीवन और प्रेम प्रसंग में भी कहीं ना कहीं इसका असर पड़ सकता है, तो क्या कहेंगे इसमें?
देखिए आ रहा है तुला राशि वालों के लिए बड़ी खुशी का विषय है कि तुला राशि वाले इस समय में कुछ मकान, दुकान या कोई भी जो प्रॉफिट वाला कारोबार है वह कर सकते हैं। और जो अभिनय करने वाले हैं और जिनका शुक्र शुक्र प्रबल स्थिति में है उनको निश्चित ही, ही लाभ प्रदर्शित होगा। विशेषतः मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि और वृश्चिक राशि वालों वालों को इस शुक्र तुला में आने से बहुत लाभ प्राप्त होगा। जैसे मेष राशि वालों के लिए मकान का, दुकान का और साझेदारी का भी कोई कार्य कार्य फलीभूत हो सकता है। वैसे मिथुन राशि वालों के लिए अभिनय का कार्य या लॉटरी इत्यादि का कार्य उन्नति कारक होगा।
आ, तो जैसे कि पंडित जी ने बताया कि किस तरीके से 30 नवंबर को जो शुक्र चाल बदलेंगे तो आ, मेष, वृश्चिक, तुला और कर्क राशि पर जो है इसके अच्छे प्रभाव होंगे और ऐसे जो है शुक्र की चाल बदलने के साथ साथ 12 राशियों पर जो है प्रभाव पड़ने वाला है। देहरादून से मेहना आजमी, लोकल 18 के।